और इस बीच बड़ी खबर बुल्डोजर आक्शन पर सुप्रीम कोट में सुनवाई शुरू तो दो जजों की बेंच सुना रही है फैसला तो ये बड़ी जानकारी आपको बतारें बुल्डोजर आक्शन को लेकर आज का जो दिन है वो काफी एहम है तो अपना फैसला सुप्रीम कोट में सुनवाई शुरू हो गई है और सुप्रीम कोट ने अपना फैसला पढ़ना शुरू किया है तो दो जजों की बेंच अपना फैसला सुना रही है तो हमें कई कानूनों का खयाल रखना है अपने विशेशक्यों के सुजाबों पर विचार किया है तो दे चासन पूर्वग्रह से गरास्तनाओ किसी का घर उसकी अन्तिम सुरक्षा होती है। सभी पक्षों को सुनने के बाद आदेश जारी किया जा रहा है। देखिए बड़ी जानकारी किसी का घर उसकी दंपतियों दोशी होना किसी का घर तोडने का आधार नहीं है। तो देखे सुप्रीम कोट की दो जजो वाली बेंच अपना फैसला यहाँ पर सुना रही है घर हर किसी का सपना होता है तो देखे जिस तरह से बुल्डोजर आक्शन हो रहा था उसको लेकर लेमा हिंद की तरफ से याचिका दाकल की गई थी और तीन जगाओं पर जिस तरह से बुल्डोजर आक्शन हो वा है उसमें चाहे बरेली ओ प्रियागरा जो उसका हवाला यहाँ पर दिया गया था और अब दो जजो की बेंच इस पूरे मामले पर अपना पैसला सुनाते हुए कहा है कि किसी का घर उसकी सुरक्षा होती है ना कि कारपालिका कारिके आधार पर जी और राज कानून की उचित प्रक्रिया का पालन किये बिना ऐसी संपतियों को धोस्त कर देना जो फिलहाल न्याय के मुताबिक उचित नहीं है आपको याद होगा कि जमियत उलेमाई हिंद और कई आचिका करताओं के द्वारा सुप्रीम कोट में ये कहा गया कि कुछ ऐसे प्रक्रिया के भी मकान को गिराया गया और उन्हें पहले नोटिस भी जारी नहीं किया गया ताकि वो अपने मकान से स्रामान को बाहर कर सके और अचानक बुल्डोजर आता है और कारवाई शुरू हो जाती है इस पर सुप्रीम कोट की ये जो टिपड़ी है उसके माइने ब राजसरकार के द्वारा हाला कि तमाम राजसरकारों के द्वारा सुप्रीम कोट में ये कहा गया है कि जो मुंसिपल एक्ट है उसी के मुताबिक कारवाई की जाती है अगर कोई अवैद अधिक्रमन है तो सम्मंधित पार्टी को हम मुंसिपल एक्ट के मुताबिक नोटिस जारी करते हैं और अगर वो नोटिस का जबाब नहीं देता है तब यह कारवाई की जाती है तो सुप्रीम कोट ने इस पूरे मामले में एक बड़ी टिपड़ी की थी कि मुंसिपल एक्ट के मुताबिक कारवाई तभी क्यों होती है जब कोई भी बैक्ति किसी अपराद में अ दीके से सुना रहा है और यह तै होगा कि सुप्रीम कोट का यह फैसला आने वाले दिनों में एक बड़ा नजीर साबित होगा क्योंकि सुप्रीम कोट एक नया फ्रेम एक नया गाइडलाइन बनाएगा कि अगर कोई राजसरकारें बुल्डोजर की कारवाई करती हैं तो पार्टी को एक नोटिस जारी करना होगा और कम से कम उस पार्टी को समझ दिया जाए ताकि वो अपनी ब्योस्ता कर सके या फिर उस पूरे नोटिस को अपील में यानि कि दूसरी कोट में चैलेंज कर सके लेकिन जिस राज से एक तरफा कारवाई की जा रही है राज सरकार के द्वारा वो नायोचित नहीं तो लोगतांतरिक सरकार की बुनियाद कानून होता है राज्य में कानून का राज होना चाहिए तो देखे दो जजों के बेंच लगातार अपना जो फैसला है वो यहाँ पर सुना रहे तो बुल्डोजर एक्शन पर सुप्रीम फैसले का आज दिन है और धीरे धीरे तस्वीर जो है वो पैसले को लेकर क्लियर होते हुए तो किसी का घर उसकी अंतिम सुरक्षा होती है ऐसे में अपराद के आधार पर महज घर तोड़ना सही नहीं है तो कई कानूनों को ध्यान में रखना है तो अधिकारी मनमाने तरीके से काम नहीं कर सकते तो सुप्रीम कोट की तरव से ये फैसला यहाँ पर सुनाय ज़ा रहे हैं, किसी भी संपत्ती मनमाने तरीके से तोड़ना सही नहीं, किसी अपराद की सजा घर तोड़ना नहीं हो सकता तो ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, ग्राउंड से लगातार हमारे संबदाता भी बने होए, गरतकार रवाई पर अधिकारियों पर सकती होगी तो बुल्डोजर अक्शन पर सुप्रीम कोट में फैसला जो है वो लगातार पढ़ा जा रहा है और धीरे धीरे तस्वीर सामने आ रही है इस पूरे फैसले की सुरुवात एक कविता के साथ की, जिसका कहीं न कहीं सारा इस तरफ था कि सुप्रीम कोट इस पूरे मामले को लेकर बहत गंभीर है और सुप्रीम कोट एक बहुत प्रॉपर गाइडलाइन बनाने वाला है जिसके आधार पर आने वाले दिनों में रासरकारों को बुर्डोजर की कारवाई को लेकर अब अपना कदम उठाना होगा तो देखे सत्ता का दुर्प्योग बरदाश्त नहीं होगा सुप्रीम कोट की तरफ से सीधे तोर पर कहा है एक एक पॉइंट को जो है क्लियर यहाँ पर दो जज़ों की बेंच अपना पैसला सुनाते हुए कर रही है तो कई कानूनों का हवाला भी यहाँ पर सुप्रीम कोट की तरफ से दिया गया है साथ ही यह कहा है कि सिर्फ अपराद के आधार पर ही घर तोड़ना सही नहीं तो सरकारी शक्ती का गलत इस्तमाल ना हो आधिकारी अपने मनमाने तरीके से कार्रवाई इस तरह की नहीं कर सकते तो किसी का घर उसकी अंतिम सुरक्षा होती है तो यह हवाला यहाँ पर इस पैसले को देते हुए दोशी होना किसी का घर तोड़ने का आधार नहीं हो सकता है तो बेलगाम होकर काम करने वाले अफसर जिमेदार है बुल्डोजर अक्शन पर सुप्रीम कोर्ट में लगातार जो पैसला है वो पढ़ा जा रहा है तो आपको बता दे ग्राउंड से वारे संबादाता आपको जानकारी दे रहे हैं फैसले को लेकर तो उसने जिमेदार अधिकारियों की जिमेदारी है सत्ता का दुर्प्योग किसी भी कीमत पर बरदाश्ट नहीं किया जाएगा किसी का घर उसकी अंतिम सुरक्षा होती है ऐसे में अपराद के आधार पर किसी का घर तोड़ना सही नहीं बुल्डोजर जस्टिस सुविकारे नहीं है तो सुप्रीम कोट ने देखे एक लियर किया है कि ये बुल्डोजर जस्टिस सुविकारे नहीं है हाला कि अवैद अतिकर्मन को इस से अलग रखा गया है तो बुल्डोजर अक्शन पर सुप्रीम कोट में फैसला पढ़ा जो आ रहा है लगातार न्यूज स्टेट पर सबसे पहले आपको हम इस फैसले को लेकर जो जो क्लियरिटी सामने आ रहे ही वो आपको दिखा रहे है किसी किसम पत्नी मनमाने तरीके से जो है दराशाही नहीं की जा सकती सरकारी शक्ती का गलत इस्तवाल ना हो तो सीधे तोर पर सरकार को ये चेताया जा रहा है सुप्रीम कोट की तरफ से ये क्लियर किया जो रहा है कि मनमाने तरीके से अधिकारी इस तरह की कारवाई नहीं कर सकते हैं पहले दोशी यहाँ पर ठहराना होगा और दोशी ठहराने के लिए भी एक पूरी प्रक्रिया होती है जिसे निभाना होगा और उसे के बाद इस तरह की कोई कार्रवाई यहाँ पर होगी तो लोगतांत्रिक सरकार की बुन्याद कानून होता है और ऐसे में राज्य में कानून का राज होना चाहिए तो यह हवाला यहाँ पर अपना फैसला देते हुए सुप्रीम कोट की तरफ से तो यह बड़ी जानकारी आपको बतारे है सरकारी शक्ती का गलत इस्तमाल ना हो यह जानकारी यहाँ पर दी गए तो घर किसी की सुरक्षा की पहली उमीद होती है तो कानूनी प्रक्रिया का पालन होना इस कारवाई के लिए जरूरी है हाला कि इस पूरे मामले में सरकार ने अपना पक्ष जरूर रखा था सुजाब भी वहाँ पर सुप्रीम कोट की तरफ से मांगे गए थे जिसके बाद एक अक्टूबर को रोक लगाए गई थी देशवर में इस तरह के अभी कोई कारवाई नहीं होगी और आज सुप्रीम पैसले का दिन है और दीरे दीरे जो तस्मीर है इसको लेकर साफ होते हुए नज़र आए समिधार में आरुफियों को भी अधिकार मिले हैं बुल्डोजर जस्टिस सुईकारे नहीं है मनमाने तरीके से मकान गिराया गया तो इसके लिए प्रशासन जिम्मेदार होगा प्रशासन जज नहीं बन सकता है